आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि एप्लीकेशन लिखने का सही तरीका क्या है और हमें कैसी एप्ली, कैसे एप्लीकेशन लिखनी है। तो हमारी फ़र्स्ट एप्लीकेशन है एप्लीकेशन फॉर Sick Leave. तो Sick Leave की ये एप्लीकेशन है, बीमारी के लिए एप्लीकेशन, बीमारी के अवकाश के लिए एप्लीकेशन। तो आपको एग्ज़ाम में इस तरह से पूछा जा सकता है, write an application to the headmaster of your school requesting him oblique her for grant of two days sick leave. तो आप अपने स्कूल के हेडमास्टर जो हैं उनको एप्लीकेशन लिखिए, उनसे रिक्वेस्ट कीजिए कि वो आपको दो दिन की बीमारी की छुट्टी ग्रांट कर दें, दे दें। तो सबसे पहले हम यहाँ पर पेज के लेफ़्ट साइड पे, क्योंकि ये कंप्यूटराइज्ड फॉर्मेट है एप्लीकेशन लिखने का, तो कंप्यूटराइज्ड फॉर्मेट में हम पेज के लेफ़्ट साइड से शुरू करते हैं एप्लीकेशन की हेडिंग। तो आप हेडिंग में लिखोगे, पहले हम लिखते थे टू द हेड मास्टर, जो हमारा ट्रेडिशनल वे था एप्लीकेशन लिखने का, लेकिन कंप्यूटराइज्ड फॉर्मेट में हम टू का यूज़ नहीं करते, यहाँ पे सीधा हम हेडिंग में लिखेंगे द हेड मास्टर। इसके आगे कोई कामा नहीं होगा। ट्रेडिशनल वे में हम कामा का यूज़ करते थे, लेकिन कंप्यूटराइज्ड फॉर्मेट में हम कामा का यूज़ नहीं करते। तो हम लिखेंगे द हेड मास्टर, फिर नीचे जिस स्कूल में आप पढ़ते हैं उस स्कूल का नेम कैपिटल लेटर्स में, जैसे यहाँ पे लिखा है D A V public school, आपके स्कूल का जो भी नाम है आप अपने स्कूल का नेम लिखोगे, और उसके बाद नीचे प्लेस का जो प्लेस है उसका नेम लिखोगे, और हम यहाँ पर फिर प्लेस के आगे भी फुल स्टॉप का यूज़ नहीं करेंगे। फिर नीचे आपने डेट लिखनी है। डेट जो है वो इस फॉर्मेट में लिखनी है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है सेवनटीन्थ ऑफ मार्च टू थाउजेंड जो भी है। उसके बाद यहाँ पे भी हम फुल स्टॉप या कामा का यूज़ नहीं करेंगे। फिर हम नीचे आएंगे सैल्यूटेशन पे, और सैल्यूटेशन पे हम लिख सकते हैं रेस्पेक्टेड सर, या जैसे यहाँ पे लिखे सर, तो ये हमारा आ गया सैल्यूटेशन। इसके आगे भी हम कॉमा का यूज़ नहीं करेंगे। इसके बाद नीचे आ गई एप्लीकेशन की बॉडी, और एप्लीकेशन की बॉडी में हम कैपिटल लेटर से शुरू करेंगे, और आ, आप देख सकते हो इस पिक्चर में कि बिल्कुल एक ही लाइन में, जैसे दा के नीचे स्कूल का नेम है, फिर जम्मू, बिल्कुल एक लाइन में नीचे आया, तो इस तरह से आना चाहिए। फिर नीचे बॉडी में आप लिखेंगे जो भी लिखना है, जैसे यहाँ पे लिखा है I am इल, यहाँ पे हम फुल स्टॉप का और कामा का यूज़ करेंगे। बॉडी में हम कामा और फुल स्टॉप का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपने लिखना है जैसे I am ill, I can not come to school, मैं बीमार हूँ, मैं स्कूल नहीं आ सकता। Kindly grant me leave for two days, कृपया करके मुझे दो दिन का अवकाश दीजिए। उसके बाद I shall be very thankful to you, तो मैं आपका बहुत आभारी रहूँगा। तो इस तरह से आपने अपनी एप्लीकेशन को यहाँ पे ख़त्म करना है। फिर नीचे आ जाता है जो एंडिंग है एप्लीकेशन की, उसमें आप इस तरह से लिखेंगे योर्स ओबीडिएंटली। यहाँ पे भी आप कामा या फुल स्टॉप का यूज़ नहीं करेंगे। योर्स ओबीडिएंटली, फिर अपना ना, अपना नीचे नाम आपने लिखना है और क्लास, जिस क्लास में आप पढ़ते हैं। तो ये तरीका है एप्लीकेशन लिखने का। इस तरह से आप कंप्यूटराइज्ड फॉर्मेट में एप्लीकेशन लिख सकते हैं। Thank you.